सर्दियाँ शुरू होते ही हम सबको कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द परेशान करने लग जाता है या फिर सर्वाइकल और माइग्रेन की प्रॉब्लम तो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। छोटे बच्चों को बहुत जल्दी से ठंड लग जाती है। आज जो मैं आपके लिए रेसिपी लेकर आई हूँ वो इन सब प्रॉब्लम्स के लिए रामबाण इलाज है। यानी कि इसका एक चम्मच भी सुबह नाश्ते में खा लेंगे ना तो इन प्रॉब्लम से काफ़ी हद तक आपको छुटकारा मिल जाता है। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक चौथाई cup गोंद ले ली है। इसकी तासीर बहुत गर्म होती है, इसे सर्दियों में ही खाना चाहिए। इसे ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसका एकदम फाइन पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, हमने इसका फाइन पाउडर बना लिया है। अब इसे इस मिक्सिंग बोल में डाल देंगे और इसमें एक चौथाई cup देसी घी डालेंगे। यहाँ पर आपको घी का ही यूज़ करना है। अगर गाय का घी है तो और बेटर है, नहीं तो आप नॉर्मल घी भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें हमने एक चम्मच घी को बचा लिया है, जिसे हम बाद में यूज़ करेंगे। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे एक साइड में रख देंगे ढक करके। अब हमने गैस पर एक पैन रख दिया है, इसमें हम एक चम्मच ये देसी घी डाल देंगे जो हमने बचा लिया था। अब इसमें आधा cup बादाम डाल देंगे। बादाम को हम लो टू मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए इस तरीके से लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। बादाम खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको बादाम ज़रूर खाने चाहिए, उससे आपकी स्किन काफ़ी स्मूथ और सॉफ्ट हो जाती है। वेट कंट्रोल करने में भी हेल्प करते हैं, याददाश्त बहुत अच्छी होती है, साथ ही दिल के लिए बहुत अच्छे होते हैं, डाइजेशन में भी हेल्प करते हैं। और ये देखिए, एक से दो मिनट ही हुए हैं, बादाम अच्छे से भुन गए हैं। तो अब हम इसमें यहाँ पर आधा cup ही काजू टुकड़ा डाल रहे हैं। आप चाहें तो यहाँ पर साबुत काजू भी डाल सकते हैं। अब हम काजू को भी एक से दो मिनट के लिए इसी तरीके से रोस्ट कर लेंगे। काजू आपके दिमाग को काफ़ी हेल्दी रखता है, बच्चों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है, साथ ही डायबिटीज़ में बहुत फ़ायदेमंद है, शुगर लेवल को कंट्रोल करता है, साथ ही हार्ट के लिए बहुत अच्छा है। और इसके साथ ही हम इसमें यहाँ पर एक चौथाई cup तरबूज के बीज यानी कि Watermelon seeds डाल देंगे और इनको भी इसी तरीके से रोस्ट कर लेंगे। इसमें हमने जितनी भी चीज़ें यूज़ करी हैं उसमें हर एक चीज़ में अपने बहुत सारे गुण हैं, यानी कि ये जो सब गुण मिला करके आप एक डेजर्ट तैयार करेंगे ना, सोचो कि वो कितना हेल्दी होगा। तो बस हमने इसको एक मिनट के लिए इनको भी भून लिया है। और अब मैं इसमें यहाँ पर एक चौथाई cup ख़स ख़स डाल दूंगी। ख़स ख़स ये छोटे छोटे से दाने हैं, देखने में बहुत छोटे हैं, लेकिन इसके फ़ायदे इतने ज़्यादा हैं कि अगर आप इसको गूगल जी पे सर्च करेंगे ना तो आप खुद हैरान रह जाएंगे। अब इसमें एक cup सूखा नारियल डाल देंगे जिसे हमने कद्दूकस कर लिया है। और इन सभी चीज़ों की मेज़रमेंट आपको cup के हिसाब से भी और साथ ही ग्राम्स में भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जिससे आपको इन लड्डुओं को बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अब हम इनको लो टू मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। अगर किसी को सिर दर्द बहुत ज़्यादा होता है या फिर सांस का रोग होता है या हार्मोनल प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है तो आपको Poppy seeds ज़रूर खाने चाहिए, चाहे किसी भी फॉर्म में खाएं। सूखे नारियल में ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि इम्यून सिस्टम के साथ साथ हार्ट हेल्थ को भी बेहतर करते हैं। तकरीबन तीन से चार मिनट हो चुके हैं, हमने इन्हें लगातार इस तरीके से चलाते हुए अच्छे से भून लिया है।
इस तरीके से भूनने से इसमें हल्का सा कर्रापन आ जाता है, यानी कि ये जो है इसमें हल्का सा, जैसे कहते हैं ना, इनका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाता है, उनका टेस्ट बहुत निखर कर आता है। तो बस इससे ज़्यादा हम इसे नहीं भूनेंगे। अब हम इन सभी ड्राई फ्रूट को इस प्लेट में निकाल लेंगे। इन ड्राई फ्रूट को थोड़ा ठंडा होने देंगे और तब तक मैंने यहाँ पर इस पैन में 2 cup फूल मखाने डाल दिए हैं। वेट में नापेंगे तो 30 ग्राम मखाने हैं। इनको भी लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इस तरीके से भून लेंगे। आपको इन्हें तब तक भूनना है जब तक ये हल्के से क्रिस्पी नहीं हो जाते या फिर हाथ से दबाने पर टूटने नहीं लग जाते। और ये देखिए तकरीबन 4 से 5 मिनट लगे हैं, हमने इन्हें लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लिया है। और अगर मैं इस तरीके से हाथ से क्रश कर रही हूँ तो ये आसानी से क्रश हो रहे हैं। तो समझ लीजिए कि मखाने बढ़िया से भुन चुके हैं। अब हम इन्हें भी इसी प्लेट में ही निकाल लेंगे। और यहाँ पर हम गोंद देख लेते हैं। ये देखिए गोंद जो है इसमें अच्छे से फूल चुकी है और जो घी है वो काफ़ी हद तक इसमें जम चुका है। अब इस पैन में हम घी और गोंद दोनों को डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे और इनको लगातार चलाते हुए इसको भून लेंगे। ये आपस में इस तरीके से थोड़ी सी चिपक जाएगी, पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसे लगातार चलाते हुए इस तरीके से उलटते पलटते हुए अच्छे से दोनों साइड से फ्राई कर लें। और ये देखिए तकरीबन 4 से 5 मिनट लगे हैं, हमने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लिया है। और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। और यहाँ पर जो हमारा ड्राई फ्रूट ठंडा हो चुका है उसे हम ग्राइंडर जार में डालेंगे। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डालेंगे और इसको हल्का सा दरदरा सा पीस लेंगे, यानी कि इसका कोर्स पाउडर बनाना है आपको। ये देखिए हमने इसको ग्राइंड कर लिया है और अब इस ड्राई फ्रूट को हम इसी पैन में ही डाल देंगे जिसमें हमारी गोंद रखी हुई है। और बाकी का ड्राई फ्रूट भी बिल्कुल इसी तरीके से ग्राइंड करके हम बार बार इसमें डाल देंगे। मखानों को भी आपको इसी तरीके से बिल्कुल दरदरा सा पीसना है। और ये देखिए हमारे यहाँ पर सब हमने ड्राई फ्रूट पीस करके तैयार कर लिया है। और यहाँ पर मैंने एक पतीले में 2 cup फुल क्रीम दूध को उबलने के लिए रख दिया था। और ये देखिए जैसे ही दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब ये गरम-गरम दूध हम इस ड्राई फ्रूट वाले मिक्सचर में डाल देंगे। ऐसा करने से एक तो जो ड्राई फ्रूट है एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, साथ ही जो हमने गोंद फ्राई करी थी वो भी इसमें अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे और इसको लगातार इस तरीके से चलाते रहेंगे। और आपको लग रहा होगा कि हमने इसमें दूध डाला है तो शायद इसकी शेल्फ लाइफ कम होगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आप देखेंगे कि हमने यहाँ पर दूध को इतना हद तक पका लिया है कि इसमें से घी रिलीज होने लग गया है। इससे क्या फ़ायदा होता है कि जब आप कोई भी डेजर्ट बनाएंगे और उसमें दूध को उस हद तक पकाएंगे कि जब वो बिल्कुल घी रिलीज़ करने लग जाए और एकदम थिक हो जाए, जैसे कि हम मिल्क केक बनाते हैं, तो उसकी शेल्फ लाइफ तकरीबन 10 से 15 दिन हो जाती है। तो आज जो हम ये हलवा तैयार करने वाले हैं इसकी शेल्फ लाइफ 10 से 15 दिन है। आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख दीजिए और 1 चम्मच सुबह रोज़ नाश्ते में दूध के साथ ले लीजिए। इसके फ़ायदे बेशुमार हैं। गोंद को इस तरीके से मैश करते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे।
ऐसा करने से जो गोंद के थोड़े से मोटे पार्टिकल्स जैसे आपस में चिपक गई थी वो बिल्कुल इसमें मेल्ट हो जाएंगे। और अब इसमें मीठे के लिए मैं यहाँ पर 150 ग्राम गुड़ डाल रही हूँ। गुड़ हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, इसकी तासीर गर्म होती है, आपको इसे सर्दियों में ज़रूर खाना चाहिए। आप चाहें तो यहाँ पर पाउडर शुगर भी डाल सकते हैं, पर फिर भी मैं आपको बोलूँगी कि आप उसे अवॉइड करें तो ज़्यादा अच्छा है। और देखिए इस तरीके से हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसकी हीट की वजह से जो गुड़ है वो अपने आप ही मेल्ट हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि गुड़ में इम्प्योरिटीज़ ज़्यादा हैं या उसमें थोड़ा सा इतना साफ़ नहीं है गुड़, तो आप उसको थोड़ा सा पानी में मेल्ट करके और छान के भी इसमें डाल सकते हैं।
अब इसमें फ्लेवर के लिए आधी छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे।
और बस अब इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें से घी नहीं छूटने लग जाता, क्योंकि जो हमने घी डाला था वो भी था और साथ ही जो हमने इसमें नारियल डाला है उसमें भी अपना ऑयल काफ़ी होता है। तो एक टाइम के बाद ये अप, ये जो मिक्सचर है अपने आप ही घी छोड़ने लग जाएगा, यानी कि अच्छे से पक जाएगा। और मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए लगातार चलाते हुए इसे अच्छे से भून लिया है। और ये देखिए ये हमारा मिक्सचर यहाँ पर तैयार हो चुका है, इसने घी भी रिलीज़ कर दिया है और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं बिल्कुल डो जैसा हो गया है। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो थोड़ा सा और थिक हो जाएगा। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे।
लीजिए हमारा ड्राई फ्रूट हलवा बनकर के तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। नाश्ते में सुबह 1 से 2 चम्मच आप गर्म दूध के साथ ले लीजिए। और जो सर्दियों में अक्सर प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे थकान, कमज़ोरी जैसा फील होता है या पुरानी दर्दें उठ जाती हैं, तो उन प्रॉब्लम से आपको काफ़ी आराम मिल जाएगा। और आप इसे 10 से 15 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आपके अपने चैनल Rita Arora recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आप मुझे कहाँ से, कौन से देश से देखते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इस तरीके से आपसे जुड़ करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.